Hello class, how are you? कैसे हैं? लाजवाब हैं, फर्स्ट क्लास हैं। सो आई होप प्लानिंग वाला जो कंटेंट है वो आप लोगों ने पूरे तरीके से कंप्लीट कर लिया है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं नेक्स्ट चैप्टर, हमारे मैनेजमेंट के प्रोसेस का second part, and that is what organising, that is what organising. Okay, so process starting में, बिल्कुल स्टार्टिंग के अपने कंटेंट में हमने देखा था कि जो हमारे एक मैनेजमेंट का, मैनेजमेंट के फंक्शंस का प्रोसेस है, उसमें सबसे पहले प्लानिंग आता है, organising आता है, उसके बाद स्टाफिंग है, डायरेक्टिंग है, कंट्रोलिंग है, ये प्रोसेस हमने चलाया था। तो प्लानिंग हमने कंप्लीट कर लिया है और प्लानिंग में जस्ट हमने अगर मेन टारगेट की बात करें कि what is planning is all about, that is what simply अपने आप को फ्यूचर में आप किस स्टैंड पर देखते हो उसके लिए वर्क करना, that is what planning, that is all about peeping into the future. ये एक ऐसा फंक्शन जो आपके करंट सिचुएशन को फ्यूचर सिचुएशन के साथ जोड़ता है, कैसे वो टारगेट अचीव करना है, ये तमाम डिस्कशन हमने प्लानिंग वाले चैप्टर में करी। Okay, now we are moving towards the content and that is what आपका organising. organising की अगर हम बात करते हैं, अगर हम organising की बात करते हैं, प्लानिंग में आपने ये सारी बातें सेट कर ली, सारा टारगेट आपने बना लिया कि आपको इस लेवल तक जाना है, इतने टारगेट अचीव करने हैं। लेकिन सवाल अब ये उठता है, क्या ये सारी चीजें अपने आप हो जाएंगी? क्या इसके लिए बिना आप हाथ पांव हिलाए सारा का सारा काम हो जाएगा? So definitely not. Plan जो आपने किया था अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए, कहां तक जाना है, क्या रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल हैं, कौन सा तरीका ठीक रहेगा, उसको एक्चुअल में जमीन पर उतारना, उसको एक्चुअल में एग्जिस्टेंस में लेकर आना, that is what organising, that is what organising. कि जो भी आपने डिसाइड करा है ना कि भाई फ्यूचर में से कंपनी की बात करते हैं, पहले एक स्टूडेंट की बात करते हैं, एक स्टूडेंट का टारगेट कि भाई मैं ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहा हूं, मुझे अच्छे मार्क्स लेकर आने हैं, क्लास टॉप करनी है, स्कूल टॉप करना है, उससे भी ऊपर हो तो और बढ़िया, तो इतने परसेंट मार्क्स मुझे लाने पड़ेंगे, 95, 96, 97। कैसे आएंगे? ये बुक्स पढ़नी पड़ेगी, ये नोट्स है, ये क्राइटेरिया है, वगैरह वगैरह। ठीक है, ये प्लान कर लिया, बट द थिंग इज अब परफॉर्मेंस भी तो जरूरी है। तो वो जो परफॉर्मेंस है, पढ़ाई स्टार्टिंग एक्चुअल में पढ़ाई होने वाली है, वो organising है। ठीक उसी तरह से जब मैं कंपनी की बात करता हूं, कंपनी ने टारगेट तो बना लिया कि ये पेन इस साल हम 10,000 बनाएंगे, दस हजार बनाकर मार्केट में बेचेंगे, इसके लिए प्लास्टिक यहां से आएगा, इसके अंदर जो मटेरियल डलेगा वो यहां से आएगा, एक्स वाई जेड कंपनी से आएगा, एबीसी लिमिटेड से आएगा, ऑल आर प्लानिंग डन। लेकिन काम तो शुरू करो, एग्जिस्टेंस में तो लेकर आओ अपनी प्लानिंग को। So that is all about what we can say the organising. तो organising है क्या, डेफिनेशन, इसका प्रोसेस क्या होता है? हाँ जी, इसका भी प्रोसेस है, प्रोसेस तो डेफिनेटली होगा ही होगा। इसके अंदर हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को, कंपनी को कैसे मैनेज करते हैं, उसको कैसे डिजाइन करते हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और यस ऑब्वियसली उनकी एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, इन सब के बारे में डिस्कशन होगी। ओके, लेकिन सबसे पहले अगर हम बात करें, so we are talking about the definition. Definition क्या है? Organising function of management implies a process, ये भी एक प्रोसेस है, विच कोऑर्डिनेट्स, ठीक है, ये क्या करने वाला है, ये आपका कोऑर्डिनेट करने वाला है, ये आपका कोऑर्डिनेट करने वाला है, और, और इसी के साथ साथ ये इंटीग्रेट करने वाला है, आपस में सबको जोड़ने वाला है, इंटीग्रेट करने वाला है, कोऑर्डिनेट करने वाला है। किन को, किन को? मी को। किसको? मी को। मी बोले तो मी थ्री ई, यानी कि money, material, machine and equipments. एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के पास रिसोर्सेज अवेलेबल है ना, एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के पास क्या अवेलेबल है? रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। वो सारे रिसोर्सेज अलग-अलग काम करेंगे क्या? भाई मशीन है, मशीन पर लेबर काम करता है, तो मशीन अपने आप चल रही है, लेबर कहीं और घूम रहा है, क्या ऐसे काम हो सकता है? नहीं, उन सबको एक साथ आना पड़ेगा। रॉ मटेरियल है, मशीन है, लेकिन जब तक रॉ मटेरियल को मशीन में नहीं डालेंगे, प्रोसेसिंग उसकी शुरू नहीं करेंगे, प्रोडक्शन सीधी सी बात है नहीं होगा। ओके, तो सबको एक साथ लाना पड़ेगा, एक साथ जोड़ना पड़ेगा, कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, एक दूसरे के साथ लिंक सेटअप करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा। किसको? इन सभी को, money, material, machine and equipment, ये सारे आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट होंगे, को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट होंगे, तभी, तभी जो ऑर्गेनाइजेशन, जो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स हैं वो हमारे अचीव होंगे, वो हमारे अचीव होंगे। ओके, सो सेम डेफिनेशन, वही चीज हम यहाँ पे शॉर्ट में लिख रहे हैं। ये क्या बता रहा है? Organising function of management implies a process, एक तरीका है जो क्या करता है, which coordinates human efforts, assembles resources, ये सारे के सारे रिसोर्सेज, एंड इंटीग्रेट, बोथ, सब सबको आपको जोड़ना है एक साथ, इनटू अ यूनिफाइड होल, एक साथ काम करना, to be utilised for achieving organisational objectives. It's not necessary always कि एग्जैक्टली वर्ड टू वर्ड हमें डेफिनेशन लिखनी है, बट द थिंग इज जो कंसेप्ट है उस डेफिनेशन का वो क्लियर होना चाहिए। सो इन शॉर्ट अगर हम देखें अभी एक सिंपल, अ, शब्दों में अगर समझें, organising क्या था जी? organising क्या था कि हाँ वो प्लानिंग का कुछ कर रहे हैं, उसको अब काम जो है आगे बढ़ाना है। काम किसका बढ़ाना है? काम किसका बढ़ाना है? जो भी रिसोर्सेज हमारे पास होते हैं, हमारे पास जो मैन पावर है, हमारे पास फाइनेंस पैसा जो मनी है, मशीन्स है, जो भी हमारे पास इक्विपमेंट्स हैं, उन सबको एक साथ लेकर आओ, उनको आपस में उनका कोऑर्डिनेशन बढ़ाओ, उनकी इंटीग्रेशन बढ़ाओ, तभी हमारे ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स अचीव होंगे। ओके, दूसरे मैनर में भी इसको अगर हम बोले तो organising, organising is a mean for translating. Yes, ये मेन चीज जो अभी हम, हम डिस्कस कर रहे थे, translating plans into action. Policy तो बना ली, प्लान तो कर लिया, पढ़ाई करेंगे, इतने परसेंट मार्क्स लाएँगे, लेकिन ऑब्वियसली सिर्फ प्लानिंग से काम चलेगा क्या? नहीं। देखो प्लानिंग जरूरी है, है ना, प्लानिंग जरूरी है, आपके एफर्ट्स को मिनिमाइज करती है, ठीक है, एक अच्छे तरीके से अपने टारगेट्स को हेल्प अचीव करने में हेल्प करती है। बट द थिंग इज खाली प्लानिंग तो नहीं ना, प्लान कर लिया लेकिन उसको एग्जिस्टेंस में लेकर आना है। तो organising is a mean for translating plans into action. It decide who will do a particular task, where it will be done and when it will be done. Okay, तो ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या आ गया वर्ड हमारे सामने, हु वर्ड आ गया, ठीक है, इसके साथ आ गया आपका वेयर, और सीधी सी बात है व्हेन। ये तीन डब्ल्यू हम याद रखेंगे, हु, वेयर, व्हेन। देखो सेंटेंस फॉर्मेशन ऐसे ही होगी जब हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, चीजों को लिख रहे हैं, डिस्क्रिप्टिव आंसर दे रहे हैं, तो इस तरह से चीजें अगर हम अपनी नोट डाउन कर लें बड़ी आसानी से टारगेट अचीव कर सकते हैं। देखो organising में क्या है कि जैसे मैंने बोला, जैसे मैं आपकी बात करता हूं कि भाई आप जो मान लीजिए, अ, आपको मैथ्स की ट्यूशन पढ़नी है, ठीक है, आप एक ट्वेल्थ क्लास में हैं और आपको भाई बोला कि भाई मेरे को स्कूल में टॉप करना है, सब्जेक्ट में टॉप करना है, अपने, अपने, अ, क्या कहना है, पूरी यूनिवर्सिटी में या सॉरी पूरे सिटी में मेरे को टॉप करना है, तो मुझे मैथ्स बहुत अच्छी पढ़नी पड़ेगी। तो मैथ्स सीधी सी बात है, आपने सोचा कि भाई मेरे को इस बार हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड या ninety nine out of hundred maths में लेकर आने, तो आपने प्लानिंग कर ली। अब प्लानिंग मतलब ठीक है ट्यूशन लगानी पड़ेगी और इतने घंटे की पढ़ाई, ये बुक्स वगैरह, okay, but the thing is tuition आप कहां से पढ़ोगे, कौन पढ़ाएगा, सीधे कहां जाना होगा पढ़ने, और कब कब आप पढ़ेंगे, बार सीधी सी बात है, सातों दिन तो नहीं पढ़ सकते ना, ठीक है, एक पर्टिकुलर अपना शेड्यूल निकालेंगे, उसके अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। सेम तो तभी तो आपका टारगेट अचीव होगा। ऐसा तो नहीं ना कि तीन दिन ट्यूशन चले गए, फिर दस दिन की छुट्टी, फिर तीन दिन बाद जाएंगे ट्यूशन की छुट्टी, नहीं, वो एक प्रोसेस नहीं बन पाएगा। So the thing is, so the thing is, ये planning who, where and when, ये आपको करना पड़ेगा। ऐसे ही organising में, ऐसे ही organising में यहां पर इन तीन डब्ल्यू का ध्यान रखा जाता है। ये पेन, अभी हमने एग्जाम्पल लिया था कि ये पेन बना रहे हैं तो प्लास्टिक इसके लिए लानी पड़ेगी इतने किलो वगैरह वगैरह। तो सीधी सी बात है, हु, कौन ऑर्डर करा करे, किसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए, ओके। वेयर, उसकी, अ, जो प्लेसमेंट है, उसकी जो पोस्टिंग है वो कहां होगी। भाई एक फैक्ट्री होती है, एक ऑफिस होती है, ठीक है। तो ऑब्वियसली वेयर का मतलब क्या है कि प्लास्टिक मंगाकर फैक्ट्री भेजेंगे ना, ऑफिस में तो कुछ काम नहीं है। वेयर एंड व्हेन, कब कब सामान ऑर्डर करना है। साल के स्टार्टिंग में ही एक साथ सारा का सारा ऑर्डर करके हमने अपने पास रख लिया, यार वो खराब भी हो सकता है, बेकार हो सकता है मटेरियल। तो एक प्रॉपर ऑर्डर पे टाइम बाय टाइम, पंद्रह दिन बाद, बीस दिन बाद ऑर्डर जाएगा, जो, जो मटेरियल मंगाया वो खत्म हुआ, उसके बाद अगले का ऑर्डर जाएगा, यही तो प्रोसेस चलेगा ना, यही तो एग्जिस्टेंस होगी ना। तो that's what we can say, it is about organising, ठीक है। ये आपका प्लान्स इनटू एक्शन। अरे आपने एक मूवी देखी होगी, बड़ी प्यारी सी मूवी है, अरे वो कौन सी थी यार, अ, अरे जिसमें, अ, अनुष्का शर्मा है और उसके साथ वो वाले हीरो हैं रणवीर सिंह वाले, शादी वाली, शादी मुबारक, क्या नाम था उसका, यही था ना शादी मुबारक शायद, ऐसी खा, तो आप समझ गए होंगे। तो उसमें क्या था, व्हाट इज दैट कि भाई देखो प्लानिंग, शादी करवाते थे वो, अरेंजमेंट करवाते थे, तो किस तरह से शादी करवानी है, उसमें क्या-क्या काम होते थे वो तो सबको पता है, वो तो दुनिया को पता है। लेकिन एक बेस्ट पॉसिबल वे में किस तरह से चीजों को अरेंज किया जाए, किस तरह से प्लान को एक्चुअल एक्शन में लाया जाए, मैनेज करा जाए प्रॉपरली, वही तो था उस पूरी मूवी में। और वो क्या था कि उनकी जो organising थी, चीजों को मेंटेन करना, वो बहुत बढ़िया था, वो बहुत अच्छा था। ओके, द organising, आगे बढ़ते हैं। The organising function leads to creation of an organisational structure which includes the designing of roles to be filled by suitable skilled person and defining the interrelationship between these roles. Okay, ये चीज अभी हम आगे चल के डेप्थ में पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। ये लाइन क्या कह रही है कि हमने बोल तो दिया इतने सारे काम हैं, इतने सारे लोग हैं, ठीक है, वो काम करेंगे, लेकिन वो जो इतने सारे लोग हैं वो किस हिसाब से काम करेंगे, वो किस हिसाब से काम करेंगे, उनकी पोस्ट जो है फिक्स कर देना, उसे हम क्या बोलते हैं? ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर में एक बहुत सारे एग्जाम्पल इसके हैं। एक एग्जाम्पल जो डेली आपकी लाइफ में होता है, मैं स्कूल की बात करता हूं। आपका जो स्कूल है वो भी एक ऑर्गेनाइजेशन ही है जो आपको पढ़ा रहा है। आप इलेवेंथ, आप ट्वेल्थ क्लास में हैं, ओके। तो ऐसा है क्या कि भाई सुबह उठते ही सारे के सारे टीचर इंग्लिश के, मैथ्स के आपकी क्लास में आ जाते हैं? ऐसा होता है क्या? नहीं, डेफिनेटली ऐसा नहीं होता। पहली बात, हर सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग टीचर है, क्योंकि उनका अपने सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन है। साथ ही आप लोगों के स्कूल्स का एक टाइम पीरियड होता है, ठीक है, एक क्लासेस का एक सिस्टम होता है कि इतने टाइम पीरियड के लिए मैथ्स की क्लास लगेगी, उसके बाद बिजनेस स्टडी, उसके बाद इंग्लिश, उसके बाद अकाउंटेंसी, उसके बाद इकोनॉमिक्स, इस तरीके से प्रोसेस चलेगा। तो वो जो एक तरह से डिजाइनिंग है स्कूल के सिस्टम की, उसको क्या बोलते हैं? ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर। कि एक टीचर का टाइम पीरियड यहां खत्म हुआ, वो इमीडिएटली उसके बाद दूसरी क्लास में जाके पढ़ाएगा। तो वो क्या है कि यहां पर हमने सीधी सी बात है, it includes designing of roles. Roles क्या है? क्या क्या सब्जेक्ट पढ़ाने हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे ट्वेल्थ क्लास को, to be filled by suitably skilled people, सही टीचर का चुनाव जो सब्जेक्ट को अच्छा पढ़ा रहा है। एंड यस, उन सब के बीच में एक इंटर रिलेशनशिप क्रिएट होनी चाहिए। मैथ्स का टीचर अपने में मस्त है, दूसरों के टीचर के साथ कोऑर्डिनेट नहीं रख रहा, बच्चे पढ़ रहे नहीं पढ़ रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। कोऑर्डिनेशन आपस में बना रहना चाहिए, बहुत जरूरी होता है। इसका एक और एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, इसका एक और एग्जांपल अगर मैं आपको दूं, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए हम एग्जांपल ले लेते हैं, टाटा का एग्जांपल ले लेते हैं। अभी हालांकि उसको भी हम देखेंगे अपने एक एग्जांपल में, टाटा का एग्जांपल ले लेते हैं, टाटा मोटर का एग्जांपल ले लेते हैं, राइट। टाटा मोटर का एग्जांपल ले लेते हैं। टाटा की तो बहुत सारी ब्रांचेज आप जानते होंगे, टाटा मोटर है, स्टील है, सॉल्ट है, बहुत सारी हैं, पावर है। मोटर की बात कर लेते हैं। अब सीधी सी बात है, गाड़ी जो है बनाकर, टाटा मोटर का काम है गाड़ी बनाकर बेचना, लेकिन उसमें भी ना बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं, तब जाके एक कार आपकी तैयार होती है। सबसे पहले तो डिजाइनिंग डिपार्टमेंट, डिजाइन करने वाले कौन जो कार बनाएंगे। एक है आपके परचेज वाले, ये रॉ मटेरियल को परचेज करते हैं रिक्वायरमेंट के हिसाब से। एक है प्रोडक्शन वाले, एक है प्रोडक्शन वाले जो उस कार को तैयार करते हैं। एक है सेल्स वाले, सेल्स एंड एडवर्टीजमेंट वाले, मार्केटिंग वाले, जो चीजों को, अ, मतलब एडवर्टीजमेंट वगैरह तैयार करते हैं, बिकवाते हैं। और एक है फाइनेंस वाले, जो पैसों का बंदोबस्त करते हैं। अब क्योंकि टाटा इतनी बड़ी कंपनी है, इतनी बड़ी कंपनी है, सारे के सारे काम, इतने सारे काम कोई एक आदमी या सेलेक्टेड आदमी नहीं कर सकते। तो टाटा ने क्या करा हुआ है, हर एक का, जैसा कि हमने एग्जांपल लिए, हर एक का अपना अलग-अलग डिपार्टमेंट बना दिया कि भाई यहाँ हाँ डिजाइन वाले अपने डिसीजन लेंगे खुल के, यहाँ परचेज वाले, यहाँ पर आपका प्रोडक्शन वाले, हर एक को अपनी अपनी अथॉरिटी, हर एक को अपना अपना राइट दे दिया। यही करा ना, ऐसी फाइनेंस वाले उधर आ गए। तो यहां पर ये क्या हुआ है, यहां पर ये क्या हुआ अभी तक ध्यान देंगे, यहां पर क्या हुआ है इस, इस डेफिनेशन के हिसाब से, it is creation, creation of an organisational structure. ये हमने यहां पर एक ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर बना दिया कि भाई ये सीधी सी बात है कि ये कार जो है आपकी बनेगी, ये कार ऐसी, मेरी ड्राइंग का मजाक नहीं उड़ाएंगे, ठीक है, ऐसी कार बनेगी अपना, और इस कार के लिए क्या नाम है, इतने अलग-अलग डिपार्टमेंट जो है वो काम करेंगे। तो अभी तो क्या बना है, डिपार्टमेंट बना है। अब आगे सीधी सी बात है, हमने हर एक में, हर एक में इनका अपना अपना एक बढ़िया मैनेजर वो सेलेक्ट कर दिया है ना, हर डिपार्टमेंट का अपना एक मैन, अपना अपना एक मैनेजर सेलेक्ट कर दिया और इनके अंडर इनके अपने अपने स्टाफ्स काम करते हैं, है ना जी, क्लियर। तो, तो ये देखो दूसरा काम भी हो गया, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बना दिया। It includes designing, designing roles to be filled by suitably skilled people. जो एक क्वालिफाइड लोग थे उनको भी सेलेक्ट करके उनकी पोस्ट पर हमने अपॉइंट कर दिया। लेकिन मजे की बात अब सुनो, मजे की बात अब सुनो, जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है, जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है वो कह रहा है, वो कह रहा है कि हम इस साल दस हजार यूनिट्स जो हैं, दस हजार यूनिट्स जो हैं कार की, ट्रक की, जो भी टाटा बना रहा है, बनाकर बेचेंगे। इन्होंने अपना टारगेट सेट कर लिया, क्लियर। लेकिन, लेकिन सेल्स वालों ने अड़ंगा डाल दिया, सेल्स वालों ने अड़ंगा डाल दिया कि भाई ऐसा है तुम दस हजार बना तो दोगे, लेकिन जब मार्केट में इतने बिकने की संभावना ही नहीं है, हम कहां से बेच देंगे, तो सारी बात हमारे ऊपर आ जाएगी कि इन्होंने बना दिया लेकिन इन्होंने बेचा नहीं। उधर से फाइनेंस वाले ने भी बोल दिया कि तुम दस हजार गाड़ियां बनाने की बात कर रहे हो, लेकिन हमारे पास इतने फंड्स ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, कहां से हम आपको दे देंगे इतना पैसा। परचेज वाले कह रहे हैं हमें मटेरियल खरीदने में दिक्कत होगी। तो आप देख रहे हो कहीं ना कहीं मिलाप नहीं बन रहा है आपस में सबके, और उसकी वजह, उसका खामियाजा कंपनी को भुगतना पड़ेगा। तो जरूरी क्या है, प्रोडक्शन वाला जो अपने आप हवा में तीर चला रहा है कि मैं दस हजार बनाऊंगा और बेचूंगा, भाई थाम, रुक, स्टॉप कर, गाड़ी ब्रेक लगा।
पहले बाकियों से बात तो कर ले, ठीक है। एक बारी जो सेल्स एंड एडवर्टीजमेंट वाले हैं, वो जो मार्केटिंग कर रहे हैं, उनसे पूछ तो लो मार्केट में डिमांड है या नहीं है। अगर वो हाँ भी बोल दें, जरा एक बार फाइनेंस वालों से पूछो तो सही कि फंड्स उनके पास अवेलेबल है या नहीं है। परचेज वालों से राय तो लो, क्या इतनी जल्दी वो आपका जो मटेरियल है उसको अरेंज कर पाएंगे। तो ये चीज बहुत ज्यादा जरूरी है। और यही क्या है जो आखिरी में बोला गया है, आखिरी में बोला गया है defining inter relationship between these roles. इन सभी डिपार्टमेंट्स के बीच में, इन सभी डिपार्टमेंट्स के बीच में रिलेशनशिप अच्छी होनी चाहिए, आपस में कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। Okay, so that is all about. अभी अभी हमने डेफिनेशन को जो है डिस्कस करा अपना ऑर्गेनाइजेशन का। होता क्या है कि हम देख रहे हैं कि जो भी रिसोर्सेज हैं हमारे, उनको आपस में कोऑर्डिनेट करना, इंटीग्रेट करना, ताकि वो सब एक साथ काम करें और ऑर्गेनाइजेशन के जो गोल्स हैं उनको अचीव कर पाएं। इन शॉर्ट, प्लान्स को एक्शन में लेकर आना। ओके जी, तो यहां पर हमने organising की डेफिनेशन डिस्कस कर ली। आगे बढ़ते हैं जरा। अब अगली हेडिंग आ रही है process of organisation. Process of organisation, ठीक है। अभी हालांकि हम इसका जो डिटेल में अपना है सारे के सारे पॉइंट्स भी पढ़ेंगे, अभी पहले मैं आपको ये पॉइंट्स जो है समझा देता हूँ, ठीक है। प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये फोटो हमारी, ठीक है, नेट से ही ली गई है ऑब्वियसली। अब जरा ध्यान देते हैं। सबसे पहला स्टेप, चार स्टेप है सीधे सीधे, कोई दिक्कत नहीं। और अब आपको अंदाजा भी हो गया होगा थोड़ा थोड़ा कि भाई यहां पर organising की बात हमने करी इतनी सारी, तो क्या इसके स्टेप्स हो सकते हैं। सबसे पहला स्टेप जो हमें नजर आ रहा है, सबसे पहला स्टेप जो हमें नजर आ रहा है वो क्या है हमारा, वो क्या है हमारा, identification and division of work. ये विजिबल है नहीं है, विजिबल नहीं है शायद प्रॉपरली, इसको चेंज कर लेते हैं, ठीक है जी। Identification and division of work, ठीक है। अभी अभी जो एग्जाम्पल हमने लिया था, अभी जो एग्जाम्पल हमने लिया था उस पर नजर डाल लें, ये वाला, इसको ध्यान में रखना, इस चीज को ध्यान में रखना, ये बड़ी हेल्प करने वाला है हमारा अभी आगे चल के। ये कंपनी थी, कंपनी ने अलग अलग ये डिपार्टमेंट जो थे वो सेलेक्ट करे थे, ओके राइट क्लियर। तो यहां पर, यहां पर भी जो सबसे पहला स्टेप, जो सबसे पहला स्टेप हमें देखने को मिल रहा है, सबसे पहला स्टेप प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में देखने को मिल रहा है, वो भी यही है ना, identification and division of work. Identification and division of work. भाई आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने जो गोल्स अपने तैयार करे हैं, अपने जो टारगेट सेट करे हैं, उसके हिसाब से हमें हमें क्या-क्या काम करने पड़ेंगे, क्या-क्या काम करने पड़ेंगे और उसमें कितने लोगों की आवश्यकता होगी, ये हमें पता लगाना होता है। ओके, जैसे आपने बात करी कि भाई आपको क्लास में टॉप करना है, आपको स्कूल में टॉप करना है, तो ये पांच सब्जेक्ट मेन पढ़ने पड़ेंगे, पांचों पढ़ने पड़ेंगे ना, ऐसा तो नहीं हो सकता ना चार चार पढ़ लो पांचवें को छोड़ दो, नहीं, पांचों पढ़ने पड़ेंगे। तो पांचों को पढ़ना इज योर ड्यूटी, और उनको कितने कितने घंटे आपको टाइम देना है, that is what division of work. तो सबसे पहला पान, प्लान जो है, पान नहीं सॉरी, प्लान जो है वो यही आता है हमारे दिमाग में कि भाई अपने काम को जरा हम डिवाइड करें। दूसरा डिपार्टमेंटलाइजेशन, ठीक है, डिपार्टमेंटलाइजेशन या डिपार्टमेंटेशन, ग्रुप बनाना, कौन क्या काम करेगा। अभी डिवाइड कराना, सारे के सारे काम टाटा में एक गाड़ी को बनाने में चार पांच लोग नहीं कर सकते, डिजाइनिंग के लिए अलग पूरी टीम बैठा रखी है जो गाड़ी का डिजाइन तैयार करेगी, ठीक है, नैनो की तरह या आपका टिगोर की तरह या अल्ट्रोस की तरह, जो भी उसकी कंपनी है, ट्रकों के डिजाइन वो सब करेंगे। उनको बोलो वो फ्री है, बनेगा क्या बनेगा कैसे नहीं, वो डिजाइन उन्होंने सेट कर दिया। उसके बाद आगे प्रोडक्शन वाले, प्रोडक्शन वालों का काम है भाई जो उनको टारगेट दिया जाए वो बनाना है, सेल एंड मार्केटिंग वालों को प्रोडक्ट को बिकवाना है। सो ये सब क्या है, डिपार्टमेंटलाइज, अलग अलग डिपार्टमेंट सेट कर दिए कि हमें एक उस डिपार्टमेंट की जरूरत पड़ेगी जो डिजाइनिंग पे ध्यान दे, एक उस डिपार्टमेंट की जरूरत पड़ेगी जो प्रोडक्ट को बनाए, एक उसकी जो बेचे बिकवाए उस प्रोडक्ट को। तो अलग अलग हमने डिपार्टमेंट बना दिए, अलग अलग सेक्शन बना दिए। अब डिपार्टमेंट तो बन गए, खाली बनाने से काम चल जाएगा क्या? नहीं भाई, सीधी सी बात है, उनके लिए लोगों को भी तो ढूंढ के लाओ। मैनेजर की पोस्ट पे कौन रहेगा, असिस्टेंट मैनेजर की कौन पोस्ट पे कौन रहेगा, स्टाफ कितने की जरूरत पड़ेगी, असाइनिंग ड्यूटीज, सीधी सी बात है कि जो, और ऑब्वियसली किसके बिहाफ पे होगा, उनकी एफिशिएंसी, उनकी एलिजिबिलिटी, उनकी नॉलेज के बिहाफ पर हम जॉब्स को असाइन करेंगे। It's all about, it's all about right person, remember right person at right place, ठीक है, दोनों में से एक भी राइट गलत गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। राइट पर्सन बिल्कुल जो उसकी एलिजिबिलिटी बिल्कुल सही हो, और राइट प्लेस जिस काम को करने में वो सक्षम हो वहीं पर ही उसको प्लेस करा जाए। And the last point is establishing reporting relationship. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है आज के टाइम पर, ठीक है, एस्टेब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप। वो दस हजार की बात करते हैं, जैसे मान लो वो प्रोडक्शन वालों ने जो दस हजार का टारगेट बनाया था वो कंपनी का टारगेट था कि यार चलो एक काम करेंगे कि इस साल जो है हम दस हजार जो प्रोडक्ट है वो बनाकर बेचेंगे। ओके जी, इस साल मतलब अप्रैल से मार्च जो हमारा फाइनेंशियल ईयर चलता है।
अब ओ, ठीक है, ओके, अप्रैल की हम सेल हो गई, अप्रैल की सेल हो गई जी। कितनी कारें बिकी जरा बताना? कि जी 200 कारें बिकी हैं, ठीक है। मई में कि जी 300 बिकी हैं, ठीक है, टोटल 500 हो गई। जून में फिर थोड़ा सेल कम हो गई, 200 ही बिक पाई, 700 हो गई। 3 महीने हो गए हैं, 700 की सेल है। एक और जुलाई और देखा, चलो 500 की हो गई, 1200 कारें बिक गई। रुको एक सेकंड, रुको भाई, थामो थामो थामो। हमने टारगेट बनाया था एक साल के अंदर 10,000 कारें बेचेंगे। 4 महीने हो गए हैं, तुमने 1200 बेची अभी तक, राइट, ओके। एक साल में कितना, 12 महीने में कितना, 10,000, ओके। तुमने 4 महीने में कितनी बेची, 1200 मात्र। तो जब हमने टारगेट सेट करा है कि 10,000 कारें बेची जाएंगी, हम कोशिश करेंगे इस बार, तो तब ये पता तभी लगाओगे क्या जब जनवरी फरवरी आ जाएगी कितना बिका कितना नहीं बिका? ऑब्वियसली not. अगर आप टारगेट बना के चल रहे हो कि आपने पूरे साल भर के अंदर 10,000 बेचनी है, तो पहले 4 महीने में 2,500 3,000 तो बेचनी चाहिए थी ना, लेकिन आपकी बिकी है 1200, तो थोड़ा गड़बड़ है, सही बात नहीं है। इसीलिए स्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप, एक सही मौके पर रिपोर्ट लेते रहना, चीजों को जज करते रहना, पता लगाते रहना कि काम किस तरीके से चल रहा है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप एग्जाम की प्लानिंग कर रहे हो कि मुझे, अ, टॉप करना है, मार्क्स लेके आने हैं 95% प्लस, तो क्या फरवरी में पढ़ना बैठोगे जब आप पेपर बिल्कुल आ चुके होंगे? नहीं, उसकी तैयारी स्टार्टिंग से ही होगी। जो पहला टेस्ट है वो सीधा प्री बोर्ड का दोगे क्या? नहीं, स्टार्टिंग से बिल्कुल जुलाई अगस्त हम हर दो दो तीन तीन महीने बाद टेस्ट वगैरह दिया करेंगे। तो ये चीज क्या है? Report, establishing reporting relationship time by time. और साथ ही साथ ही रिपोर्टिंग रिलेशनशिप से ये भी मतलब है, ये भी मतलब है कि भाई ये जो ऑर्गन, ये जो डिपार्टमेंट हमने यहां पर बनाए हैं, ये आपस में भी एक दूसरे के साथ, ये आपस में भी एक, ओहो, आपस में भी एक दूसरे के साथ जो रिपोर्टिंग है वो लेते देते रहें। हमने इतना काम कर लिया, आपने इतना कर लिया, बताइए किसकी जरूरत है, वगैरह वगैरह। तो जो, जैसा कि बिल्कुल मेन डेफिनेशन में हमने ये चीज डिस्कस करी थी, क्या coordination and cooperation and integration होना बहुत जरूरी है। ये फोर्थ पॉइंट उसी को स्टेब्लिश कर रहा है। ये जो फोर्थ पॉइंट है ये उसी की चर्चा कर रहा है, स्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप। ठीक है, आइए चलिए इसको एक बार और पढ़ लेते हैं प्रॉपरली। हमने समझा पॉइंट्स को, थ्योरी भी देखें इनकी क्या कहती है। सबसे पहले identification and division of work. The first step in the process of organising involve, हाँ जी, identifying and dividing the total work into small and manageable activities.
इसको ब्रैकेट में डालेंगे, नोट करेंगे। So that duplication of work, duplication मतलब एक काम दो लोग कर रहे हैं, ऐसा ना हो, and resources can be avoided and the burden of work can be shared among the employees. तो बड़ी सीधी सी बात, काम स्मॉल एंड मैनेजेबल एक्टिविटीज में डिवाइड हो, डुप्लीकेशन ऑफ वर्क खत्म हो, ठीक है, और, अ, आपका क्या नाम है, बर्डन ऑफ वर्क जो है वो कम हो जाए। इस तरह से आप इसको पढ़ें, नोट डाउन करें, ठीक है। फर्क, फायदा क्या है डिवीजन ऑफ वर्क का? यही है ना कि सारा का सारा बर्डन एक पे नहीं आ रहा, ओके, जो सही काम है वो सही आदमी कर रहा है और रिसोर्सेज हमारे ठीक से इस्तेमाल हो रहे हैं, यही टारगेट है। दूसरा, डिपार्टमेंटलाइजेशन या डिपार्टमेंटेशन, दोनों में से कोई भी वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं। Second step in organising is grouping similar and related jobs into larger units called departments और division. This grouping process is called, ये सब, इट फैसिलिटेट, ये हमारी मेन लाइन है, it facilitate specialization, it facilitate specialization. भाई अभी जो एग्जांपल लिया उसमें डिजाइनिंग, ठीक है, उसमें आपका प्रोडक्शन, उसमें आपका फाइनेंस, ऐसे रख लिया, ऐसे हमने डिवाइड करा ना। अब मुझे बताओ एक डिजाइनिंग के डिपार्टमेंट में ये चार्टर्ड अकाउंटेंट क्या करेगा? कुछ करेगा क्या? कुछ नहीं करेगा भाई। अरे डिजाइनिंग में आप टेक्नीशियन को, इंजीनियर्स को रखवाइए ना। ओके, आपने फाइनेंस में अपने, अपने सीए को, अपने सीएमए को अपॉइंट करिए ना। मार्केटिंग में कोई एमबीए स्पेशलाइज्ड है, जो उसने मार्केटिंग में एमबीए वगैरह करा है, जिसको नॉलेज है, उसको अपॉइंट करिए ना। तो ऑब्वियसली क्योंकि आपने उस चीज के बिहाफ पर अपने डिपार्टमेंट सेट कर लिए, सही लोगों को अपॉइंट कर दिया, उनका अपने काम में क्या आएगा? स्पेशलाइजेशन। क्या आएगा? स्पेशलाइजेशन। तो यकीनन, यकीनन काम बढ़िया होगा, काम बेहतर होगा। ओके, उसके बाद आगे जी तीसरा पॉइंट हमारे सामने क्या आता है? तीसरा पॉइंट आता है हमारा असाइनिंग, ठीक है, इसको आगे ले जाते हैं। <clears throat> Yes, assigning of duties to job positions. अब काम देना है, किसको देना है? सही आदमी को सही काम, उसकी एफिशिएंसी के हिसाब से, उसकी स्किल, उसकी नॉलेज, उसकी एलिजिबिलिटी के बिहाफ पे। Once department has been formed, it is necessary to allocate या फिल, बांट देना, work to the members of each department, yes, according to their skills and competencies. इसमें आप एलिजिबिलिटी वर्ड भी ऑब्वियसली, जो एलिजिबिलिटी वर्ड है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। In other words, the work must be assigned to those who are best fitted. It is essential for effective performance. तो इसमें वही पॉइंट आ गया जैसा अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि right person at right place, कि सही आदमी का चुनाव सही चीज के लिए किया जाना चाहिए। Got it. And the finally last point is establishing, जिसको हम लेकर हमने डिस्कस करा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Merely allocative work is not enough, काम बांट दिया काफी नहीं है, चेक भी करो। अथॉरिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेशनशिप, ये अभी इन डिटेल हम आगे पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। Authority and responsibility relationship from established so that each individual may know from whom he or she has to take orders and to whom he or she is accountable. ठीक है, ये बहुत जरूरी है। जैसा कि अभी हमने बात करी थी यहाँ पे इसी एग्जाम्पल में, इसी एग्जाम्पल में कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ गए, अरे हमारे दोस्त ये रहे, यस। यहाँ पे अगर हम बोले ना कि भाई ये मैनेजर है, डिजाइन का मैनेजर है, इसके नीचे इसके अपने अपने स्टाफ्स हैं, ओके, तो यकीनन इनको, इनको कौन ऑर्डर देगा? इनको ये मैनेजर ही तो ऑर्डर देगा। इसके, इस मैनेजर के पास, इस मैनेजर के पास इनको ऑर्डर देने का कोई अधिकार नहीं है। और सीधी सी बात है, इनको भी मालूम है, इनको भी मालूम है कि मुझे ऑर्डर किससे लेने हैं, इनसे लेने हैं, मुझे रिपोर्ट किनको करना है, इनको करना है। तो ये चीज जो क्रिएट है रिपोर्टिंग की, वो बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है। ओके जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो I hope the process of organisation is very clear. Simple सी बात है, पहले हमने क्या करा, काम को डिवाइड करा, ठीक है जी, डिवाइड करा, जो, जो भी हमारे टास्क है उसके हिसाब से डिवाइड करा। अच्छा जी, आगे हम बढ़े, काम को टास्क को देखते हुए हमने हर एक के अलग-अलग डिपार्टमेंट बना दिए, ठीक है जी, डिपार्टमेंट भी बन गए। अच्छा, डिपार्टमेंट बन गए तो सीधी सी बात है, काम कौन करेगा, क्या किसको क्या काम करना है, उसके हिसाब से हमने ड्यूटीज जो है वो भी असाइन कर दी, ठीक है। और काम बांट देना, फिर नमस्ते कह देना, हाथ जोड़ देना कि चलो भाई हो गया सारा काम, नहीं, इससे बात नहीं बनेगी, इसमें मजा नहीं आएगा। टाइम बाय टाइम साथ के साथ रिपोर्टिंग लेते रहना, काम कैसा चल रहा है और उसमें कितनी परफॉर्मेंस है, और ये चीज क्लियर होना कौन ऑर्डर देगा, किसको रिपोर्ट करना है, बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अगली हेडिंग हमारी आ जाती है इंपॉर्टेंस ऑफ organising. और ये क्या लिखा हुआ है, वो पर्सन वापस आ जाए तो मैं चेंज हो जाऊंगा, देखते हैं क्या है अभी। खैर, इंपॉर्टेंस ऑफ organising, भाई हम हर फंक्शन की इंपॉर्टेंस तो पढ़ ही रहे हैं, क्यों ये ज्यादा जरूरी है, क्या रीजन है इसके पीछे। ओके, तो organising क्यों जरूरी है? प्लानिंग का हमने पढ़ा था, जैसे हमने देखा रिसोर्सेज अच्छे तरीके से हमारे इस्तेमाल हों, टाइम का हम सही इस्तेमाल करें, एफिशिएंसी का करें, ऐसी organising का क्या फ़ायदा है, ठीक है। तो जैसा कि, जैसा कि जो पॉइंट्स हैं इसके, हमने पहले भी कई बार इस चीज़ को करा है, तो कई सारे पॉइंट्स हैं इसके, ये हमने लिखे हुए हैं यहाँ पे, इसको भी डिस्कस करेंगे वन बाय वन, जैसे अभी किया। Benefits of specialization, clarity in working relationship, बहुत सारे पॉइंट हो गए, राइट, गॉट इट, क्लियर। अब इनका शॉर्टकट ही मैंने ये बना रखा है, ठीक है। तो जैसे होता ना, अब नए नए प्यार में हम पड़ जाते हैं और बड़ा लगता है, फिर ब्रेकअप हो जाता है, मेरे सैया जी ने आज मुझसे ब्रेकअप कर लिया सुबह सुबह उठ के, ऐसे कुछ है ना जो भी है, फिर हम टेंशन में रहते हैं, यार मैं ऐसा हो गया वो हो गया, तो होता ना कई बार डायलॉग निकलता हमारे मुंह से कि वो पर्सन जो भी है, अब जिसने भी है, वो वापस आ जाए तो मैं चेंज हो जाऊंगा, मैं बदल जाऊंगा, मैं अच्छा इंसान बन जाऊंगा। होता होता कुछ नहीं, पढ़ाई पे ध्यान दो, ठीक है, कुछ नहीं रखा इन बातों में, पर ठीक है हमने लिखा यहाँ पे, क्यों लिखा, ताकि हमें हेल्प हो जाए। हेल्प हो जाए तो सीधी सी बात है, क्या हेल्प हो जाए कि हमारा जो importance of organising के अलग-अलग पॉइंट्स हैं उनको हम आसानी से याद कर सकें। ओके, तो जो मैंने रेड मार्क पे करा है उससे हम याद रखेंगे, उससे हम याद रखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले पर्सन वापस, तो पर्सन वापस और चेंज, ठीक है, इनसे हम अपने अपने पॉइंट्स बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूं आपका, यस ऑब्वियसली पर्सन से। तो पर्सन में, पर्सन में जो आपका पॉइंट है हमारा वो आ जाता है डेवलपमेंट ऑफ पर्सोनेल। पर्सन से मिलता जुलता डेवलपमेंट ऑफ पर्सोनेल, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा आ जाता है, ठीक है। तो पहला जो हमने पर्सन से लिखा, first, first, first development of, of personnel. ये है क्या, ये है क्या? पर्सोनेल मतलब हमारे एम्प्लॉइज, हमारे मैनेजर, जो लोग काम कर रहे हैं। अगर हम काम को ऑर्गेनाइज करते हैं एक अच्छे प्रोसेस में, एक अच्छे तरीके से, तो सीधी सी बात है हमारे पर्सोनेल का, हमारे एम्प्लॉइज का डेवलपमेंट होता है। कैसे? आप बिल्कुल समझते हैं यार, आपने यहां पे एग्जाम्पल में डिपार्ट, आपने उस सीए को क्या डिजाइनिंग में ऑपरेट, अ, सेलेक्ट करा था क्या? बताइए। एक सीए आया कि भाई मैं, ये मेरा रिज्यूमे है, मैं I am qualified chartered accountant और सीधी सी बात है मुझे जॉब चाहिए आपकी कंपनी में और मुझे जॉब दीजिए। आपने उसको डिजाइनिंग में डाल दिया, ऐसा होता है क्या? नहीं, वो फाइनेंस का एक्सपर्ट है भाई, वो फाइनेंस का डिसीजन लेगा, वो कंपनी को फाइनेंस के थ्रू चलाएगा। ओके, तो ऑब्वियस सी बात है उसको फाइनेंस डिपार्टमेंट में डालेंगे, डिजाइनिंग में उसका क्या काम? और एक, अ, आपके पास डिजाइनर आया, वो एक टेक-, अच्छा इंजीनियर है, अच्छा टेक्नीशियन है, उसको आपने क्या नाम है, अ, मान लो मार्केटिंग में डाल दिया। अरे क्या कर रहे हो, ऐसा नहीं होता ना। जिसकी जो क्वालिफिकेशन है उसको आप उसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में एम्प्लॉय करते हो।
और अगर हर right person at right place अगर उसका सिलेक्शन होता है तो अपने काम को करते करते बहुत टाइम तक उसको अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते करते उसका स्पेशलाइजेशन उसके अंदर आता है और वो उस, उसका क्या ओवर अपनी फील्ड में अपने आप का, अपने आप में उसका ओवरऑल डेवलपमेंट होता है। तो पहला फायदा जो organising का हमने यहाँ पे देखा, ठीक है। उसके बाद आते हैं डब्ल्यू पर। डब्ल्यू है आपका वर्किंग एनवायरनमेंट को लेकर, ठीक है। दूसरा क्या है आपका सेकंड पॉइंट, डब्ल्यू से मैं बना रहा हूं वर्किंग, वर्किंग एनवायरनमेंट को, एनवायरनमेंट की बात हो रही है, ई एन वी, ठीक है। आओ इसको पढ़ लेते हैं ना साथ साथ, पहले वाला भी पढ़ लेते हैं। डेवलपमेंट ऑफ पर्सोनेल जो एंड में लिखा था, आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। It helps in development of personnel by delegating, delegation of work. Delegation of work का मतलब काम बांट देना, ठीक है। ये, ये भी डिटेल में हम पढ़ेंगे। वर्क टू सबॉर्डिनेट्स, ठीक है। Effective delegation allow the manager to reduce their workload and assign routine job to their subordinates. ये किस तरीके से एक मैनेजर ने एक टॉप लेवल में जो अलग-अलग काम थे वो किस तरीके से डिजाइन करके अपने सबॉर्डिनेट्स, अपने एम्प्लॉइज के अंदर बांटे। It also provide opportunity to the subordinates to utilize their talent. काम उनको सही दिया गया है, जो टास्क उनको दिया गया है उनकी फील्ड का है, ठीक है, वो भी अपने टैलेंट का इस्तेमाल करेंगे और अपनी नॉलेज को एनहेंस करेंगे। Got it. Second point हमने जो भी डिस्कस करा था आपका, कहाँ गया डब्ल्यू पे, डब्ल्यू पे, एक सेकेंड, डब्ल्यू से कौन सा पॉइंट था वापस, एक सेकेंड, हाँ ये रहा ना, okay, working relationship, yes, it is what, it's not working relation, it's like working environment, working relationship. It leads to clarity in working relationship by specifying who is to report to whom. Okay, हमने अभी इसमें वही वाला पॉइंट आ गया आपका, इसमें वो लिख, लिख सकते हैं, it's all happen due to authority and responsibility, and responsibility. Okay, यही हुआ ना। अभी अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेकर डिटेल में हम चर्चा करने वाले हैं, बट ऑब्वियसली वर्किंग रिलेशनशिप का मतलब है कौन क्या काम करेगा, कौन किसको ऑर्डर देगा, कौन अपनी रिपोर्ट, अपने काम को किसको शो करेगा, ये बिल्कुल क्लियर हो जाता है। तो इसीलिए जो कंफ्यूजन है कि यार ये फाइल किसके पास जाएगी, मुझे अगला काम करने के लिए किससे पूछने जाना है, ये सब कंफ्यूजन पूरे तरीके से दूर हो जाती है, पूरे तरीके से हट जाती है। ओके जी, क्लियर। उसके बाद आते हैं आपका वापस, वापस आ जाए ए। ए की अगर हम बात करें, ए की अगर हम बात करें तो ये पॉइंट है आपका थर्ड, ये पॉइंट हमारा third, and that is related to administration, that is related to administration, और एडमिनिस्ट्रेशन इफेक्टिव हो जाता है, इफेक्टिव एडमिनिस्ट्रेशन।
Effective administration, got it? Effective administration से मतलब है the same thing again, same thing again. अगर हम एक ऑर्गेनाइजेशन में जाएं और वहां सारे के सारे एम्प्लॉय ऐसे ही बैठे हैं, कब किसी से पूछ ले, कब किसी से अपना रिपोर्ट ले लें, तो क्या वो एक ऑर्गेनाइजेशन अच्छे तरीके से काम करेगी? नहीं। लेकिन क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन काम को बहुत अच्छे तरीके से डिवाइड कर देती है ऑलरेडी, डिवाइड कर देती है ऑलरेडी, आपने हायरार्की बनाई, डिवीजन करा अलग-अलग डिपार्टमेंट का, तो जो काम है बहुत तेजी से होता है, अच्छे तरीके से होता है, बिना किसी कंफ्यूजन के। So that is what effective, that is what effective administration. It helps in effective administration by providing clear description, clear description of the jobs जो हमने अभी डिस्कस किया, and working relationships. Got it? चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आगे वापस पी से, पी से हम पॉइंट बनाएंगे अपना। पी से कौन सा पॉइंट था हमारा? पर नहीं, पी से तो बन गया हमारा। वापस पर्सन से हमने पर्सनल बना दिया। पी से नहीं है हमारा, पी से वही पॉइंट था हमारा जो हमने कवर कर दिया, ठीक है, उसको साइड कर देते हैं। एस पर आते हैं, किस पर आते हैं? आइए आपका एस पर आते हैं। S is for specialization, S is for specialization. और स्पेशलाइजेशन की बात करें, पहला वाला पॉइंट यही है, बेनिफिट ऑफ स्पेशलाइजेशन। अगर काम को सही तरीके से, right person at right job, तो काम को अगर आपने सही तरीके से डिवाइड करा है, it reduce, it reduce workload and enhance productivity. हमें पता है हमें क्या काम करना है, हमें पता है जो काम हमें दिया गया है वो हमारी फील्ड का है, तो डेफिनेटली कोई प्रॉब्लम हमें इससे संबंधित नहीं होने वाली। जल्दी के जल्दी काम होगा, हम एक्सपर्ट बन जाएंगे उस चीज में, और ऑब्वियसली रिसोर्सेज भी बनाएंगे और अपनी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ाएंगे। Got it clear? उसके बाद आगे नेक्स्ट पॉइंट, ये वापस हमने पूरा कर लिया। और चेंज, चेंज की अगर हम बात करें, चेंज आपका पॉइंट आपका आ जाता है यहां पर fifth point, fifth point that is what change से हम फैमिलियर हो जाते हैं, चेंज से हम फैमिलियर हो जाते हैं। आपका कहां गया चेंज वाला पॉइंट हमारा? Yes, adaptation to change, familiar to change. इसका एग्जांपल मैं आपको देता हूं, इसका एग्जांपल मैं देता हूं। देखो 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 देखो, कहां गए, कहां गए, कहां गए, कहां गया, कहां गया, कहां गए, अरे भाई कहां गए, ऊपर, बहुत ऊपर चाहिए रहे। यहां पर, यहां पर ये जो एग्जांपल हमने लिया था, okay, adapt dynamic behaviour, yes, ये हमने कई जगह पढ़ा, प्लानिंग में भी पढ़ा है हमने, मैनेजमेंट के फंक्शन में भी पढ़ा है। डायनामिक बिहेवियर, डायनामिक क्या, लगातार कुछ ना कुछ चेंज होता रहता है, मॉडर्न वर्ल्ड है, हर घड़ी कुछ ना कुछ चेंज होता रहता है। ऐसे ही, ऐसे ही मान लो जो कार बना रही थी ये कंपनी, उसके डिजाइन जो है, जो डिजाइन है आपका, इससे अच्छा डिजाइन, मतलब इससे इससे तो खैर सारे डिजाइन अच्छे होंगे, मैं एक एज्यूम कर रहा हूं कि कंपनी की जो, अ, का-, कार की डिजाइनिंग थी उससे बढ़िया डिजाइन किसी दूसरी कंपनी ने निकाल दिया, ओके, दूसरी कंपनी ने निकाल दिया। तो फटाफट अगर ये कंपनी को डिसीजन लेना है कि यार इसके बारे में कुछ करा जाए, कि इसके बारे में कुछ करा जाए, तो मुझे ये बताओ, स्ट्रेट फॉरवर्ड, स्ट्रेट फॉरवर्ड सबसे ज्यादा फोकस, स्ट्रेट फॉरवर्डली सबसे ज्यादा फोकस कंपनी का किसके ऊपर रहेगा, कौन से डिपार्टमेंट के ऊपर रहेगा? बताओ, जल्दी बताओ, सर, कौन से डिपार्टमेंट के ऊपर रहेगा? सर बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है, डिजाइन वाले, क्योंकि इन्होंने पहले ही अपने डिपार्टमेंट को प्रॉपरली डिवाइड कर दिया था। तो जो मेन फोकस है वो रहेगा डिजाइनिंग के ऊपर। फाइनेंस वालों को कुछ लेना देना है नहीं, सेल्स मार्केटिंग वालों को अपनी पब्लिसिटी करनी है, हाँ प्रोडक्शन वालों को थोड़ा बहुत चेंज करना पड़ेगा, परचेज वाले को मटेरियल पूछ के करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब इस डिजाइन को चेंज करने के लिए सबके ऊपर बर्डन नहीं पड़ा। क्या हुआ, फटाफट से यहां पे डिसीजन लिया। That's why we are familiar to the change, we are adapting the changes. आसानी से हम अपनी कोई भी पॉलिसी को चेंज कर सकते हैं, किस डिपार्टमेंट में हमें चेंज करना है। गॉट it, clear? आगे बढ़ते हैं। उसके बाद <clears throat> ठीक है, ये हेडिंग हमारी खत्म हो गई, डिब्बा खाली है, भर लेते हैं। हाँ वो सिंपल ही है, वो तो हम हर जगह लगा देते हैं। यस, आपका जो लास्ट पॉइंट इसमें आ जाता है वो है ग्रोथ एंड एक्सपेंशन। ये तो निचोड़ होता है, ये तो हर फंक्शन का निचोड़ है, ये तो क्रक्स है, ये तो एंड रिजल्ट है। अगर आपने अपने काम को सही प्रकार से सही तरीके से, ओके, सही प्रकार से सही तरीके से आपने मैनेज करा हुआ है तो नतीजा क्या निकल के आएगा? आपका डिपार्टमेंट अच्छा परफॉर्म करेगा, आपकी कंपनी अच्छी परफॉर्म करेगी, अच्छे खासे प्रॉफिट, अच्छे खासी मार्केट स्टैंडिंग कमाएगी। और ये सब कुछ अगर ठीक होगा तो फ्यूचर में कंपनी ग्रो तो करेगी और अपने और भी कई सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो अराइज कर सकती है, वो मार्केट में लेके आ सकती है। और ग्रोथ एक्सपेंशन सिर्फ कंपनी का ही नहीं, ऑर्गेनाइजेशन का ही, आपका भी होगा। आपको डिजाइंड एक अच्छा वर्क आपकी एफिशिएंसी के हिसाब से मिला तो आप भी उसमें एक्सपर्जन लेकर आएंगे। Okay, so that's about the first class of the organising. हमने क्या सीखा, हमने क्या सीखा organising में? बड़ा आसान कि स्टार्टिंग में सर हमारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं, मनी है, मटेरियल है, मशीन है, इक्विपमेंट है, उन सबको आपस में कोऑर्डिनेट कर देंगे, उन सबको आपस में इंटीग्रेट कर देंगे ताकि अपने गोल्स अचीव कर सकें। That's it. Plan को हम एक्शन में लेकर आएंगे। प्रोसेस की बात करी, सिंपल से हमारे चार प्रोसेस हैं।
अपना आइडेंटिफाई करा क्या क्या काम है, उनको डिवाइड करा, उसके काम के हिसाब से डिपार्टमेंट सेट करे और उनकी जॉब असाइन करी जो काम करेंगे। एंड फाइन, उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या था, रिपोर्टिंग बहुत ज्यादा जरूरी है, टाइम टाइम के हिसाब से रिपोर्टिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। और साथ ही इंपॉर्टेंस को हमने एक सिंपल एक लाइन के थ्रू याद किया। ओके, नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे अपना content and we will discuss about, we will discuss about organisational structures. Department divide करने की बात करी ना, तो ये किस तरह से होते हैं, जैसे फंक्शनल हो गया, ठीक है, आपका डिविजनल, हमने अगले पेज टाटा का एग्जांपल हमने इसमें लिया, स्टील, टाटा टी वगैरह, इनको हम डिस्कस करेंगे, होते क्या हैं उस पर हम चर्चा करेंगे। ओके, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। आई होप आप इस टॉपिक को रिवाइज करेंगे, कोई क्वेरी कोई डाउट आता है तो रिस्पेक्टिव नंबर पर पूछेंगे। See you in the next class, please take care.